बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लास्ट लेक्चर से हम functions of a modern central bank discuss कर रहे हैं और उसमें कुछ फंक्शंस हम डिस्कस कर चुके, रिमेनिंग फंक्शंस जो हैं वो हम इस लेक्चर में कंप्लीट कर लेंगे। तो नेक्स्ट जो फंक्शन है किसी Central Bank का वो ये है कि central bank clearing house for banks transactions होता है। आपने कई दफ़ा नोट किया कि जब किसी बंदे ने किसी को पेमेंट करनी हो तो वो उसको चेक लिख देता है, और हमने मनी के चैप्टर में बड़ी डिटेल में इस इशू को डिस्कस पहले भी किया है इस कोर्स के दौरान कि जो मीडियम ऑफ एक्सचेंज होता है वो सिर्फ करेंसी नोट नहीं होता, बल्कि जो चेकेबल डिपॉजिट होता है उसमें जो बैंक चेक है वो चेक भी मीडियम ऑफ एक्सचेंज के तौर पे यूज़ होता है। यही वजह है कि जब हमने मनी सप्लाई की डेफिनेशन की थी तो हमने कहा था ये करेंसी प्लस चेकेबल डिपॉजिट्स होते हैं या करेंसी प्लस डिपॉजिट्स होते हैं, डिपेंडिंग कि आप कौन से मेजर की बात कर रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि जब एक चेक लिखते हैं आपको, आप किसी बंदे के नाम, तो ज़रूरी तो नहीं कि जिस बैंक में आपका अकाउंट है उसी बैंक में उस बंदे का भी अकाउंट हो जिसको आप चेक दे रहे हैं, उसका अकाउंट कहीं और हो सकता है। आपका अकाउंट हबीब बैंक में है, किसी दूसरे का अकाउंट एलाइड बैंक में है जिसको आप चेक दे रहे हैं। तो होगा क्या कि जिसको आपने चेक दिया वो तो अपने अकाउंट में उसको डिपॉजिट करेगा। जब उसको डिपॉजिट करेगा तो अब अलाइड बैंक ने उस बंदे के अकाउंट में इतनी अमाउंट क्रेडिट करनी है, लेकिन वो वो अमाउंट कहां से लेगा? हबीब बैंक से लेगा। और हबीब बैंक कहां से लेगा? इस बंदे के अकाउंट से माइनस करेगा जिसने चेक दिया है। लेकिन ये क्या एलाइड बैंक और हबीब बैंक आपस में ट्रांजैक्शन करेंगे? नहीं, ये क्लियरिंग हाउस में होती है। तो Central Bank जो है वो क्लियरिंग हाउस का काम करता है, इसलिए कि हबीब बैंक का अकाउंट भी या डिपॉजिट भी Central Bank के पास है और एलाइड बैंक का जो डिपॉजिट है वो भी Central Bank के पास है। तो होगा ये कि मेरा चेक या इस बंदे का चेक जिसने चेक दिया है और जिस बंदे को चेक दिया उसकी आपस में जो सेटलमेंट है वो हबीब बैंक और एलाइड बैंक की Central Bank में जो अकाउंट्स है उनमें सेटलमेंट में होगी। यानी कि वो होगा ये कि जब चेक प्रेजेंट होगा तो टेक्निकली हबीब बैंक के अकाउंट में से पैसे माइनस होंगे जो हबीब बैंक का अकाउंट Central Bank के पास है, और जो एलाइड बैंक का अकाउंट Central Bank के पास है उसमें ये अमाउंट ऐड हो जाएगी। तो फिर इधर कस्टमर्स जो हैं उनके अकाउंट्स में भी डेबिट और क्रेडिट अकॉर्डिंगली हो जाएगा। अब ये अगर सिस्टम ना रखा जाए और ये Central Bank का फंक्शन ना हो आज के दौर में, तो नुकसान ये होगा कि फिर पेमेंट एफिशिएंसी नहीं रहेगी। आपको सारी पेमेंट्स करेंसी नोट के थ्रू करनी पड़ेगी और करेंसी नोट के थ्रू पेमेंट करना कॉस्टली है और उसके और भी कई अलाइड प्रॉब्लम्स हैं। उन प्रॉब्लम से बचने के लिए ये सिस्टम बड़ा इंपॉर्टेंट है कि Central Bank जो है वो ये अपना रोल प्ले करता रहे। एक और जो Central Bank का आज के दौर में फंक्शन होता है वो है कंट्रोलिंग कॉस्ट ऑफ क्रेडिट।
अच्छा, मॉनेटरी पॉलिसी ट्रांसमिशन मैकेनिज्म के टॉपिक में हमने बार बार डिस्कस किया कि क्रेडिट बड़ा रोल प्ले करता है किसी इकोनॉमी के अंदर, क्योंकि जितनी भी इकोनॉमिक एक्टिविटी है और स्पेशली बिजनेस सेक्टर की इकोनॉमिक एक्टिविटी, वो सारी की सारी इन्वेस्टमेंट से ड्राइव होती है। तो इन्वेस्टमेंट जो है उसके लिए क्रेडिट इंपॉर्टेंट होता है और क्रेडिट जो है वो बैंक्स और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस देते हैं। इसका मतलब यह है कि जो कॉस्ट ऑफ क्रेडिट है उसको सेंट्रल बैंक अपने पॉलिसी ऑब्जेक्टिव से अलाइन रखता है। सेंट्रल बैंक के अपने कुछ पॉलिसी ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। जो आपकी मार्केट है उसमें लेंडर्स और बारोअर्स के इंटरेक्शन से एक कॉस्ट ऑफ क्रेडिट डिटरमिन होता है और सेंट्रल बैंक का एक अपना पॉलिसी ऑब्जेक्टिव है। तो सेंट्रल बैंक आज के दौर में कोशिश करता है कि जो मार्केट में इंटरेस्ट रेट है वो या कॉस्ट ऑफ क्रेडिट है वो उसके पॉलिसी ऑब्जेक्टिव्स के साथ अलाइन रहे। कैसे रहे ये हम आगे जब मॉनेटरी पॉलिसी के इंस्ट्रूमेंट्स पढ़ेंगे तो उसमें ये डिस्कस करेंगे। लेकिन इस लेक्चर के अंदर आप ये समझ लें कि सेंट्रल बैंक जो है वो अपने पॉलिसी रेट के जरिए और जिस रेट पे सेंट्रल बैंक कमर्शियल बैंक को लोन देता है, डिस्काउंट रेट जिस कहते हैं, उस रेट के जरिए और वो रेट जिस पे कमर्शियल बैंक अपने एक्सेस रिजर्व सेंट्रल बैंक के पास रखते हैं और सेंट्रल बैंक उस पे उन्हें कंपेंसेट करता है, उन रेट के जरिए। तो ये तीन किस्म के रेट्स हैं जो कि मोस्टली एक ही तरफ डायरेक्शन में चलते हैं। इन रेट्स के जरिए सेंट्रल बैंक जो है वो कॉस्ट ऑफ क्रेडिट कंट्रोल करने की कोशिश करता है और इसके अलावा भी कुछ और इंस्ट्रूमेंट्स हैं जो हम आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे। इसी तरीके से सिर्फ कॉस्ट ऑफ क्रेडिट नहीं, हमने ये भी पढ़ा था कि quantity of credit depends on credit creation by by commercial bank. जो कमर्शियल बैंक्स हैं दे क्रिएट डिपॉजिट्स। तो डिपॉजिट क्रिएशन या क्रेडिट क्रिएशन हमने बड़ी डिटेल में एक टॉपिक के अंदर, मनी सप्लाई के टॉपिक के अंदर डिस्कस किया था। इसका मतलब है जो कमर्शियल बैंक्स हैं they create credit, they create deposits, that's why deposits multiply. और हमने मल्टीप्लायर मॉडल के अंदर पढ़ा था कि जो इनिशियल सेंट्रल बैंक की तरफ से मनी होती है, मॉनेटरी बेस या बेस मनी, उसको कमर्शियल बैंक्स डिपॉजिट क्रिएट कर करके मल्टीप्लाई कर देते। अब अगर आपके सिस्टम में एक्सेस डिपॉजिट क्रिएशन हो जाए या एक्सेस क्रेडिट क्रिएशन हो जाए तो पैसा आम हो जाएगा, हर बंदे को बैंक से लोन मिलना शुरू हो जाए, पैसा आम हो जाएगा। नतीजा ये होगा कि इकानमी में इन्फ्लेशन ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि हम पढ़ चुके हैं कि इससे डिमांड पुल इन्फ्लेशन आएगी। एट द सेम टाइम अगर क्रेडिट क्रिएशन कम हो जाए, यानी कि कमर्शियल बैंक क्रेडिट क्रिएट करें लेकिन क्रेडिट क्रिएशन स्लो हो जाए, कम हो जाए, तो नतीजा ये होगा कि जो इंपॉर्टेंट इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट्स हैं उनके लिए भी फंड्स नहीं मिल सकेंगे और इकानमी में उल्टा रिसेशन आ जाएगा। तो ज्यादा क्रेडिट क्रिएशन तो इन्फ्लेशन, कम क्रेडिट क्रिएशन तो रिसेशन। इसका मतलब यह है कि सेंट्रल बैंक को न सिर्फ ये कि कॉस्ट ऑफ क्रेडिट कंट्रोल करना होता है, बल्कि क्रेडिट क्रिएशन या अमाउंट ऑफ क्रेडिट को भी कंट्रोल करना होता है। और वो कैसे करता है? In fact cost of credit control करने का भी एक ऑब्जेक्टिव यही है कि क्रेडिट की अमाउंट या क्रेडिट की क्वांटिटी कंट्रोल हो। अब Central Bank एक कॉस्ट ऑफ क्रेडिट चेंज करके ये काम कर सकता है, रिजर्व रेशो चेंज करके कर सकता है, या और इस तरह के इंस्ट्रूमेंट्स यूज कर सकता है जो हम बाद में डिस्कस करेंगे आने वाले लेक्चर्स। एक और Central Bank का रोल या Central Bank का फंक्शन वो है प्रोटेक्टिंग डिपॉजिटर्स या सेवर्स इंटरेस्ट। आपको पता है डिपॉजिटर कौन होता है? आम लोग जो सेवर्स हैं, जो अपनी इनकम में से छोटी छोटी अमाउंट सेव करते हैं और वो बैंक्स में रखते हैं। अब वो डिपॉजिटर्स हैं, वो सेवर्स हैं, इनके इंटरेस्ट को भी Central Bank ने देखना होता है। अब कई तरीके से इनके इंटरेस्ट को जो है वो Central Bank उसको प्रोटेक्ट कर सकता है। मसलन एक ये होता है कि जब इन्फ्लेशन रेट बहुत हाई हो तो Central Bank इसीलिए अपना पॉलिसी रेट इंक्रीज करते हैं ताकि जो रियल फॉर्म में इंटरेस्ट रेट है डिपॉजिटर के लिए वो पॉजिटिव रहे, या नेगेटिव है तो बहुत ज़्यादा नेगेटिव ना हो जाए। क्योंकि हमने पढ़ा हुआ है कि रियल इंटरेस्ट रेट जो होता है वो nominal interest rate minus expected inflation rate होता है। तो जब इन्फ्लेशन रेट हाई हो जाए तो Central Bank के इंटरेस्ट रेट इंक्रीज करने की एक रीज़न ये होती है कि वो डिपॉजिटर्स के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट कर रहा होता है। इसी तरीके से वो चूंकि रेगुलेटर भी है, अगर कमर्शियल बैंक के डिपॉजिट रेट और लेंडिंग रेट में बहुत बड़ा गैप आ जाए, यानी कि कमर्शियल बैंक्स जिसको लोन दें उससे तो बहुत कमा लें लेकिन डिपॉजिटर्स को आगे कुछ पे ना करें, तो Central Bank रेगुलेटर होने के नाते इस पर भी एक्शन ले सकता है, डायरेक्ट इंटरवेंशन भी कर सकता है, जबकि वो कमर्शियल बैंक्स को लाइसेंस देने की अथॉरिटी भी रखता है, तो वो एंट्री एग्जिट के रूल्स चेंज करके भी इस चीज़ को इफेक्ट कर सकता है। लेकिन पॉइंट ये है कि वो डिपॉजिटर्स या सेवर्स के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करता है। Thank you.